नमस्कार। कक्षा नौ, एक्सरसाइज 3.2 प्रश्न नंबर एक हम करने जा रहे हैं। निम्नलिखित प्रश्नों में से प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दीजिए। कार्तिक तल में किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाली क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाओं के क्या नाम हैं? बच्चों, इस प्रश्न को करने से पहले आप मेरा पिछला वीडियो जिसमें मैंने कार्तीय तल के बारे में काफ़ी कुछ बताया है, वह ज़रूर देखिएगा। और इसमें मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, हमने पढ़ा था, यह जो खड़ी रेखा है, इसे यह है वाई अक्ष, और इसी वाई अक्ष को खड़ी रेखा को हम कहते हैं ऊर्ध्वाधर रेखा। और इसके साथ ही जो यह हमारा एक्स अक्ष है, जो कि लेटी हुई रेखा है, इसे हम कहते हैं क्षैतिज रेखा। तो दे दो तरह की रेखाएँ हैं, ऊर्ध्वाधर यानी खड़ी रेखा और लेटी हुई रेखा यानी क्षैतिज रेखा। हमसे पूछा गया कि कार्तीय तल में किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाली क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाओं के क्या नाम हैं? तो देखिए, क्षैतिज रेखा का क्या नाम है? एक्स अक्ष। इसे को कहते हैं ना, इस क्षैतिज रेखा को कहते हैं एक्स अक्ष। और ऊर्ध्वाधर रेखा का क्या नाम है? वाई अक्ष। तो यही इसका उत्तर है एक्स एक्स अक्ष और ऊर्ध्वाधर रेखा का नाम है वाई अक्ष। इसके बीच में हाइफन आ जाएगा, एक्स अक्ष और वाई अक्ष। ठीक है बच्चों, कार्तीय तल में किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाली क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाओं के नाम है एक्स अक्ष और वाई अक्ष। लेटी रेखा को कहते हैं एक्स अक्ष, खड़ी रेखा यानी ऊर्ध्वाधर रेखा को कहते हैं वाई अक्ष। दूसरा भाग है, इन दो रेखाओं से बने तल के प्रत्येक भाग के नाम बताइए। तो देखिए, मैंने बताया था कि वाई अक्ष और एक्स अक्ष मिलके इस पूरे तल को चार भागों में बांटते हैं। एक भाग चतुर्थांश एक, चतुर्थांश दो, चतुर्थांश तीन, चतुर्थांश चार। इसका मतलब प्रत्येक भाग का क्या नाम है? चतुर्थांश। क्या नाम है? इन रेखाओं से बने तल के प्रत्येक भाग का क्या नाम है? चतुर्थांश। चतुर्थ अंश, चतुर्थ अंश, चौथा अंश, ठीक है, चतुर्थांश, ऐसे याद रखिएगा इसको, चतुर्थांश। थ के पैर, थ के ऊपर र है ये, आ की मात्रा के ऊपर। और तीसरा प्रश्न है, उस बिंदु का नाम बताइए जहां ये दो रेखाएं प्रतिच्छेदित होती हैं। प्रतिच्छेदित होती हैं यानी आपस में मिलती हैं। तो देखिए, वाई अक्ष और एक्स अक्ष इस बिंदु पर मिलते हैं, वाई अक्ष और एक्स अक्ष इस बिंदु पर मिलते हैं और हमने क्या कहा था, इस बिंदु का क्या नाम है? मूल बिंदु। क्या नाम है? मूल बिंदु। इसका अर्थ है ये जो तीसरा प्रश्न है उस बिंदु का नाम बताइए जहां ये दोनों रेखाएं प्रतिच्छेदित होती हैं, तो उस बिंदु का नाम है मूल बिंदु। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा पहला प्रश्न हल हो गया। आशा करता हूं यह पहला प्रश्न आप सभी बच्चों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।